Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ओमान टी ट्वेंटी की, जो कि मैच होगा यहाँ पर अमीरेट्स रॉयल्स वर्सेस अजायबा इलेवन के बीच में। रात को नौ बजकर तीस मिनट पर मैच शुरू होगा। ग्राउंड रहेगा Al Emirates cricket ground, Oman cricket. Pitch report की बात करें तो एकदम न्यूट्रल रहने वाली है, क्लीन वेदर है, बारिश का कोई भी चांसेस नहीं है, लेकिन बैटिंग करते हुए बैट्समैन को काफ़ी बहुत हेल्प कर सकती है। यहाँ पर बाउंड्री एक तो शॉर्ट है और अच्छे से बैटिंग पे बॉल्स अच्छे से आ रही है और इसके कारण से बैट्समैन अच्छा खासा कुछ कर सकते हैं और एक बड़ा स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। स्पिनर्स को थोड़ी बहुत हेल्प, हेल्प मिल सकती है बॉलिंग सेक्शन में। आ, पहली बैटिंग करते हुए अगर किसी टीम को जीतना है तो 160 या उससे प्लस का स्कोर करना पड़ेगा। एवरेज स्कोर की माने तो आपको 150 या 160 के आसपास स्कोर बनता हुआ दिखाई दे सकता है। रिकॉर्ड चेजिंग की बात करें तो अभी तक, अ, इस ग्राउंड पर 18 मैच खेले गए, जहां पर, अ, 6 मैच सिर्फ पहले बैटिंग करने वाली टीम ने जीती है, तो जहां पर 12 मैच, अ, चेजिंग करने वाली टीम ने जीती है। तो चलिए अभी दोनों ही टीम के प्लेयर्स पर एक बार नजर कर लेते हैं, लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी हमारा telegram channel ज्वाइन नहीं किया तो यार telegram channel ज्वाइन करना बनता है। तो telegram channel ज्वाइन करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच की हुई है, प्लस कमेंट सेक्शन में भी मैंने लिंक अटैच की हुई है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करती तो आप सीधा जाए टेलीग्राम में, वहाँ जाके आप सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा। तो टीम अमीरेट्स की बात करें तो अभी तक 4 मैच खेली, जहां पर 2 मैच वो जीत के आई है, तो 2 मैच में उसको हार का सामना करना पड़ा था। अ, रेशियो देखें तो आप पहले दोनों मैच वो जीत के आई थी और पिछले दोनों ही मैच वो हार के आई है। पॉइंट टेबल की बात करें तो अभी 5वें क्रमांक पर है। अ, ओपनिंग करवाते हुए, अ, ओपनिंग करवाते हुए आपको दिखेंगे करण सोनावले, जो कि पहली मैच में फेल रहे थे, रन कोई नहीं बना पाए थे, लेकिन 4 ओवर की गेंदबाजी की थी जहां पर एक विकेट उनको मिला था। दूसरी मैच की बात करें तो सिर्फ 8 गेंदों के अंदर 22 रन का स्कोर किया, साथ में 4 ओवर की गेंदबाजी की, लेकिन विकेट उनको नहीं मिला। तीसरी मैच की बात करें तो ओपनिंग करवाते हुए 42 रन का स्कोर किया, साथ में एक ओवर की गेंदबाजी की, जहां पर विकेट एक लेके आए थे। लास्ट मैच की बात करें तो एक ओवर की गेंदबाजी की थी, विकेट नहीं मिला था, लेकिन बैटिंग करते हुए 19 रन का स्कोर किया था। प्रतीक अथावले आपको सोनावले के साथ ओपनिंग करते हुए दिखाई देंगे, जिन्होंने पहली मैच में 1 रन किया था। दूसरी मैच की बात करें तो एक अच्छी पारी खेली जहां पर 57 रन किए। तीसरी मैच की बात करें तो एक बार और अच्छा खासा स्कोर किया, 33 रन किए और लास्ट मैच में भी एक अच्छा स्कोर करते हुए आए हैं, जहां पर 25 रन का स्कोर उन्होंने किया था। संकटा प्रसाद आपको वन डाउन में दिखेंगे, जहां पर अभी तक देखें तो उन्होंने 29 रन किए, इसके बाद 5 किए, इसके बाद 8 रन का स्कोर किया और लास्ट मैच की बात करें तो 19 रन का स्कोर किया था उन्होंने। विनायक शुक्ला की बात करें तो पहली मैच में फेल रहे थे, सिर्फ 1 रन बनाया था। दूसरी मैच की बात करें तो 3 रन बनाए थे और लास्ट मैच की बात करें तो बंदे ने 21 रन का स्कोर किया था। ट्विंकल भंडारी आपको विकेट कीपिंग करते हुए दिखाई देंगे, पहले ओपनिंग करवाते थे, अभी 5वें नंबर पर बैटिंग करवा रहे हैं। पहली मैच में 9 रन किए, इसके बाद 4 किए और लास्ट मैच, लास्ट दोनों मैच की बात करें तो 23 रन किए और इसके बाद 34 रन किए। तो पहली दोनों मैच में उन्होंने ओपनिंग करवाई थी जहां पर रन नहीं बना पाए थे, लेकिन पिछली दोनों मैच से, मैच से वो नीचे क-, बैटिंग करने के लिए आ रहे हैं, जहां पर एक अच्छा स्कोर दोनों ही मैच में किया हुआ है। रफ़ीउल्ला एम की बात करें तो अच्छा स्कोर आपको करते हुए दिखाई दे सकते हैं। पहले मैच में चौवालीस रन की पारी खेली थी सिर्फ चौदह गेंदों में, साथ में एक ओवर की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट नहीं मिला था। दूसरी मैच में तीन ओवर की गेंदबाजी की, विकेट नहीं मिला, बैटिंग करवाते हुए छह रन किए। इसके बाद तीसरी मैच की बात करें तो पच्चीस रन का स्कोर किया, साथ में एक विकेट मिली चार ओवर करवाते हुए। और पिछली लास्ट मैच की बात करें तो चार ओवर की गेंदबाजी की जहां पर एक विकेट मिला और बैटिंग करवाते हुए अठारह रन का स्कोर किया था। तो आप देख सकते हो कि पिछली दोनों ही मैचों में से वो ओवर्स पूरी करवा रहे हैं, ओवर्स पूरी करवा रहा है, तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है, हमें उनको लेके ही जाना है। मेहरान खान की बात करें तो टीम की कैप्टनशिप करते हुए दिखाई देंगे आपको। पहली मैच में चार ओवर की गेंदबाजी की जहां पर दो विकेट मिला, बैटिंग करते हुए एक रन किया। इसके बाद एक रन किया, तीन ओवर की गेंदबाजी की जहां पर विकेट नहीं मिला। तीसरी मैच की बात करें तो तीन ओवर की गेंदबाजी की जहां पर दो विकेट मिले और बैटिंग करवाते हुए ग्यारह रन का स्कोर किया। और लास्ट मैच की बात करें तो चौदह रन का स्कोर किया, साथ में चार ओवर की पूरी गेंदबाजी की और साथ में तीन विकेट लिए थे। तो यार ये बंदा इंटरनेशनल प्लेयर है, अपनी नेशनल टीम के लिए भी खेलता है, तो एक अच्छा अनुभवी प्लेयर है, तो और अच्छा परफॉर्मेंस ये दे सकता है। आप देख सकते हो पिछले दोनों मैचों में से दो तीन विकेट लेके आ रहे हैं, बल्कि आप देखें तो सिर्फ एक ही मैच में उसको विकेट नहीं नहीं मिला, बाकी हर एक मैच में वो अच्छी खासी विकेट लेके आ रहा है। तो ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है। इवन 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 बात करूँ तो मैं उनको कैप्टनशिप, वाइस कैप्टनशिप के तौर पर भी हम उनको लेके जा सकते हैं। हेमल टंडेल पहले मैच में परफॉर्मेंस अच्छा नहीं किया था, ग्यारह रन किए थे, तीन ओवर की गेंदबाजी की थी, विकेट नहीं मिला था। दूसरी मैच की बात करें चार ओवर की गेंदबाजी की जहां पर एक विकेट मिला। लेकिन तीसरी मैच की बात करें तो एकदम धमाकेदार प्रदर्शन देते हुए चार ओवर की गेंदबाजी की जहां पर चार विकेट मिले, बैटिंग करवाते हुए सिर्फ दो रन किए थे। लास्ट मैच की बात करें तो सात रन किए थे, बैटिंग करवाते हुए साथ में तीन ओवर की गेंदबाजी की जहां पर विकेट उनको नहीं मिला था। वीरेन पटेल ने अभी तक तीन मैच खेले, तीनों मैच में इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं दिया। पहले मैच में आठ किए, दूसरे मैच में नौ रन किए, लास्ट मैच की बात करें तो अठारह रन का स्कोर किया था उन्होंने। बिलाल खान की बात करें तो वेरी इंपॉर्टेंट रहने वाले अपनी टीम के लिए, क्योंकि यार बंदा चार ओवर्स पूरी करवा रहा है हर एक मैच में और इंटरनेशनल प्लेयर हैं, तो इनसे एक बड़ी बड़ा परफॉर्मेंस की उम्मीद है जो कि अभी तक नहीं आया उनकी तरफ से। लेकिन हमें एक उम्मीद है इनसे कि एक बड़ा परफॉर्मेंस करते हुए दिखाई देंगे। किसी एक मैच में ये बंदा तीन से चार विकेट एक साथ में लेते हुए दिखाई दे सकता है आपको। पहले मैच में चार ओवर की गेंदबाजी की विकेट नहीं मिला, दूसरी मैच में एक विकेट मिला और इसके बाद पिछली दोनों मैचों में से एक एक विकेट लेके आ रहा है बंदा, पूरी ओवर करवा रहे हैं। अदनान हक की बात करें तो पहले मैच में एक विकेट मिला था, दो ही ओवर्स करवाई थी। इसके बाद दूसरी मैच में भी दो ओवर्स करवाई, एक विकेट मिला और दोनों ही मैच में दस और बीस रन करके आया था। लेकिन पिछली दोनों ही मैच में ओवर्स पूरी करवा रहा है लेकिन विकेट उनको नहीं मिल रही है। तो तो आप उनको अवॉइड करना चाहे तो एक टाइम से कर सकते हो, क्योंकि पिछले दोनों ही मैच में से उसको विकेट नहीं मिले तो इनसे अच्छा कोई ऑप्शन हमको दिखता है तो हम उनको पिक करके जाएंगे। बेंच की बात करें तो यहाँ पर आपको उत्कर्ष शाहू दिखेंगे, जिन्होंने एक मैच खेली थी जहाँ पर उन्होंने छः रन किए थे और एक गेंद डाली थी लेकिन विकेट उनको नहीं मिला था। बाकी रही बात मोहम्मद अली अल्बालूसी, मुंथिर अल्बालूसी और मोहम्मद असलम अल्बालूसी, अक्षय पटेल, इनको अभी तक मौका नहीं मिला। मोहम्मद असलम अल्बालूसी को एक बार मौका मिला था लेकिन परफॉर्मेंस करने का कोई भी मौका नहीं मिला था। बाकी ओडेरा, शकील अहमद, शहीम हसन, वालिद अल्बालूसी, लक्ष्मी पाई और गौरव कुमार, ये सारे प्लेयर्स को अभी तक मौका नहीं मिला, तो टीम जब भी चाहे इनको मौका देख सकती है। या बेंच से अगर हम देखना चाहें तो शकील अहमद एक अच्छा ऑप्शन हो, हो सकते हैं अगर टीम उनको मौका देना चाहे तो, या फिर अक्षय पटेल भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं, या अगर अक्षय पटेल खेलेंगे तो वो ओपनिंग करवा करवाते हुए दिखाई दे सकते हैं आपको, लेकिन अगर खेले तो। तो चलिए अभी टीम अजायबा की बात करें तो अभी तक पाँच मैच खेली, जहाँ पर एक मैच में वो जीत हासिल की थी, जहाँ पर चार मैच में वो हार के आ रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि पहली मैच में वो हार के आई थी, इसके बाद एक वो जीत ली, इसके बाद तीन मैच लगातार हार के आ रही है। तो यार टीम अजायबा की बात करें ना तो पिछले चार दिन से उनकी लगातार मैच हो रही है। तो आप देख सकते हो कि चार दिन से लगातार मैच हो रही है और तो हो सकता है प्लेयर्स को आराम भी नहीं मिल रहा है, तो उनका शायद तब तक कि ये इफेक्ट इनके ऊपर ज़्यादा असर कर सकती है और आज की मैच भी वो आई थिंक कि मेरे ख्याल से वो आज की मैच भी हार सकती है। तो पॉइंट टेबल की बात करें तो वो आठवें पोजीशन पर है। मोहम्मद असगर शफी शेख की बात करें तो चार मैच खेले हैं, पीछे पहली मैच में रन नहीं किया था, दो रन ही किए थे, लेकिन पिछली तीनों मैचों में अच्छा स्कोर करके आ रहे हैं, तेईस, बाईस और चौबीस रन का स्कोर किया हुआ है। अकमल शहजाद की बात करें तो आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखाई देंगे, जहाँ पर चार रन किए थे पहली मैच में, फिर दूसरी मैच में चौदह रन किए, इसके बाद तीसरी मैच में एक बड़ा स्कोर किया, सेवेंटी सेवन रन का स्कोर किया, इसके बाद दो और नौ, यानी कि एक ही मैच में अच्छा बड़ा स्कोर किया, इसके बाद और किसी मैच में अच्छा कोई स्कोर नहीं किया हुआ है। अरसलान बशीर की बात करें तो पहले मैच में फेल रहे थे, लेकिन इसके बाद बंदे ने ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिया। हर एक मैच में आप देख सकते हो बयालीस किए, इसके बाद फिफ्टी एट किए, फिर एक मैच में फेल हुआ। लास्ट मैच की बात करें तो सिक्सटी फोर रन की पारी खेली थी, तो ये हमारे लिए एक अच्छी पिक होने वाली है। राव वकार अहमद की बात करें तो आप चार ओवर्स पूरी करवा रहे हैं बंदा। पहली मैच में चार ओवर करवाई थी जहाँ पर विकेट नहीं मिला था, तीन रन किए थे। दूसरी मैच में ओवर्स नहीं करवाई थी, एक रन बनाया था। फिर तीसरी मैच की बात करें तो छः रन बनाए, साथ में दो पॉइंट चार ओवर की गेंदबाजी की, एक विकेट मिला और पिछली दोनों ही मैच में एक एक विकेट मिल रहा है। प्लस की चौथी मैच की बात करें तो चालीस रन भी किए थे और लास्ट मैच की बात करें तो सोलह रन भी किए थे। तो यार ये राव वकार अहमद आप देख सकते हो विकेट ले रहा है हर एक मैच में और प्लस के बंदा चौथे चौथे नंबर पर बैटिंग करने के लिए आ रहा है, तो हमारे लिए एक, एक इंपॉर्टेंट पिक होने वाली है और हमें उनको लेके ही जाना है। हम्माद मिर्जा पहली मैच में ट्वेंटी सिक्स रन किए, इसके बाद इक्कीस रन का स्कोर किया और ला तीसरी मैच की बात करें तो पचासी रन का स्कोर किया था, एक बड़ी पारी खेली थी और लास्ट मैच की बात करें तो सत्रह रन का स्कोर किया था। तो ये भी हर एक मैच में अच्छा खासा स्कोर करते हुए आ रहे हैं, तो इनको भी हमें लेके जाना है। वसीम अख्तर हर एक मैच में आपको ओवर्स करवाते हुए दिखेंगे। पहली तीन मैच में विकेट नहीं मिले, लेकिन लास्ट मैच में एक विकेट लेके आ गए, साथ में बैटिंग करते हुए चौदह रन भी किए थे। मुदस्सर इकबाल पहली मैच खेलने का मौका मिला था जहां पर चार गेंदें खेली थी, सात रन किए थे और साथ में दो ओवर की गेंदबाजी की जहां पर विकेट नहीं मिला था। इसके बाद उनको सिर्फ ये लास्ट वाली मैच खेलने को मिली थी जहां पर उन्होंने चार ओवर की गेंदबाजी की थी, लेकिन एक बार फिर से वो फेल रहे थे और विकेट उनको नहीं मिला था। हाई टीम बाहर पहली मैच में तेईस किए, इसके बाद दो ओवर की गेंदबाजी की विकेट नहीं मिला, दूसरी मैच में एक ओवर की गेंदबाजी की विकेट नहीं मिला, साथ में एक रन किया। तीसरी मैच की बात करें तो तीन ओवर की गेंदबाजी की जहां पर एक विकेट उनको मिला था। चौथी मैच में उन, उनको खेलने का मौका नहीं मिला और लास्ट मैच की बात करें तो एक बार फिर से एक ओवर की गेंदबाजी की जहां पर विकेट उनको नहीं मिला। इमरान मोहम्मद हर एक मैच में ओवर्स करवा रहे हैं और दो मैच को छोड़ के बाकी हर एक मैच में विकेट लेके भी आ रहे हैं। पहली मैच में दो विकेट लिए, दूसरी और तीसरी मैच में फेल रहे। चौथी मैच में एक बड़ा प्रदर्शन करते हुए चार विकेट लिए थे, चार ओवर करवाते हुए और लास्ट मैच की बात करें तो तीन पॉइंट एक ओवर की गेंदबाजी की जहां पर एक विकेट उनको मिला था।
बसीम अल बालूसी की बात करें तो पहले मैच में खेलने का मौका मिला था, जहाँ पर तीन ओवर की गेंदबाजी की थी, जहाँ पर विकेट नहीं मिला था उनको। और लास्ट मैच में एक बार फिर से उनको मौका मिला, जहाँ पर दो ओवर की गेंदबाजी की और एक बार फिर से वो फेल रहे और विकेट उनको नहीं मिला। खालिद रशीद की बात करो तो ये हर एक मैच में ओवर्स करवा रहा है ये और हमारे लिए एक अच्छी पिक होने वाला है यार। आप देख सकते हो पहले मैच में विकेट नहीं मिला, लेकिन दूसरी मैच में दो विकेट मिले, इसके बाद एक विकेट और इसके बाद एक विकेट और लास्ट मैच में तीन ओवर्स की गेंदबाजी की जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला था। तो एक अच्छी पिक हमारे लिए होने वाली, ओवर्स पूरी करवा रहा है बंदा, ओवर्स विकेट कभी भी ले सकता है। बेंच से बात करें तो आपको दिखेंगे उस्मान हैदर, जिनको एक खेल, एक मैच खेलने का मौका मिला, जहाँ पर एक ओवर की गेंदबाजी करवाई, विकेट नहीं मिला उनको। नासिर अली की बात करें तो तीन मैच खेले अभी तक, पहले मैच में दो दो विकेट निकाले थे, चौदह रन किए थे, दूसरे मैच में एक विकेट निकाला था, नौ रन किए थे और तीसरे मैच में दो ओवर की गेंदबाजी की जहाँ पर विकेट उनको नहीं मिला था। बात करें जिब्रान यूसुफ और सलीम अल बलूसी की तो उनको अभी तक टीम में मौका नहीं मिला है। सुदीप चौहान ने एक मैच खेली थी जहां पर ओपनिंग करवाई थी और आठ गेंदें खेली थी जहां पर आठ रन बना के आए थे। बाकी बात करें फरीस अल बालूसी, मोहम्मद वकास, जाल अल बालूसी, अजहर सैयद, आसिफ अल बालूसी और शरीफ अल बालूसी, तो इनको अभी तक टीम में खेलने का मौका नहीं मिला। बाकी बाकी बात करें आसिफ अल बालूसी तो वो एक बार दो मैच खेले हुए हैं, जहाँ पर एक मैच में उन्होंने एक रन किया था तो दूसरी मैच में एक ओवर की गेंदबाजी की थी जहाँ पर विकेट मिला था और बैटिंग करने का कोई भी मौका नहीं मिला था। आज की इस वीडियो में हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने, होने वाले हैं करण सोनावले। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में से हम प्रतीक हथवाले को लेके जा सकते हैं, ये एक अच्छी चॉइस होने वाली है। रफ़ीउल्ला एम को हमें लेके जाना है, मेहरान खान को लेके जाना है और बिलाल खान को हम यहाँ से लेके जाएंगे। टीम अजायबा की बात करें तो हम यहाँ से अरसलन बशीर, राव वकार अहमद, वसीम अख्तर और यहाँ पर खालिद रशीद। तो ये कुछ चार पांच प्लेयर है जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, प्लस के हमारी टीम में वो रहने ही चाहिए। इवन बात करूँ कैप्टनशिप वाइस कैप्टनशिप की तो इन्हीं प्लेयर में से हमें उनको लेना है। तो चलिए अभी ड्रीम इलेवन की टीम पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग अवॉइड करके जा सकते हैं। तो यहाँ पर विकेट कीपिंग सेक्शन में से मैंने यहाँ पर प्रतीक अथवाले को लिया है। आप क्या कर सकते हो, आपको अगर ए शहजाद या ट्विंकल भंडारी के साथ जाना है तो उनके साथ जा सकते हो, लेकिन विकेट कीपिंग सेक्शन में से किसी एक प्लेयर को ही लेके जाएंगे। तो मैं जा रहा हूँ प्रतीक अथवाले के साथ। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर रफ़ीउल्ला एम हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, यहाँ से अरसलन बशीर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर खालिद रशीद को मैंने पिक कर दिया है। यहाँ पर खालिद रशीद को यहाँ पर मैंने पिक किया हुआ है और करण सोनावले हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बाकी यार बात करें तो यहाँ यहाँ से आप हम्माद मिर्जा को मौका देना चाहे तो दे सकते हो। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर मैंने मेहरान खान को लिया हुआ है, वसीम अख्तर को लिया हुआ है और यहाँ से एच टंडेल को लिया हुआ है मैंने। आप क्या कर सकते हो ना, यहाँ पर हाइतिम बहार या एम इकबाल को मौका देना चाहे तो दे सकते हो। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो बिलाल खान हमारे लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, इनको हम छोड़ के नहीं जा सकते। यहाँ पर इमरान मोहम्मद को मैं लेके जाऊंगा और यहाँ से नीचे आर वकास अहमद को मैं लेके जाऊंगा। और कोई अच्छा ऑप्शन नहीं होने वाला है, आप चाहे तो यहाँ पर अदनान हक को मौका दे सकते हो।
तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने आर वकार अहमद को कैप्टनशिप दी है और रफ़ीउल्ला अहमद को मैंने वाइस कैप्टनशिप दी है। तो कुछ इस तरह से मेरी टीम रहने वाली है। लेकिन यार याद रहे, ये मेरी डेमो टीम है और इसमें बहुत सारे चेंजेस होते हुए आपको दिखाई दे सकते हैं फाइनल टीम के अंदर। तो फाइनल टीम के लिए आपको telegram channel ज्वाइन कर लेना है और telegram channel ज्वाइन करने के लिए मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक अटैच की हुई है, प्लस मैंने नीचे कमेंट सेक्शन में भी लिंक अटैच की हुई है, तो आपको वहाँ जाके ज्वाइन कर लेना है। इनकेस अगर लिंक वर्क नहीं करती तो आप सीधा जाए टेलीग्राम में, वहाँ जाके आप सर्च कर सकते हो FANTASY DECENT CHALLENGER, या फिर आप सर्च कर सकते हो at the rate F D C twenty seven और आपको सीधा हमारा चैनल मिल जाएगा FANTASY DECENT CHALLENGER, और आपको उसे ज्वाइन कर लेना है। तो यार यहाँ पर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दे और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखें, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको जल्द से जल्द मिलते रहे। तो तब तक आप वीडियो देखते रहो, अच्छी टीम बनाते रहो, अच्छी विनिंग करते रहो। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।